So hey guys, welcome to exam news, welcome to मेरे प्यारे class 10th and 12th students, खासकर वो बच्चे जो 2023 में अपना Board Exam देना चाहते हैं। बच्चों सबसे पहली चीज़ कि बोर्ड डिले होगा या नहीं होगा, इस चीज़ को ध्यान से समझना है आज हमें, क्योंकि Board Exam डिले होने के पीछे एक छोटा सा लॉजिक है जो कि एग्जैक्टली उसका मैं प्रूफ भी दूंगा। तो सबसे पहले इसका प्रूफ देखो कि एग्जाम डिले है या फिर नहीं है, और अगर डिले नहीं भी है तो क्यों डिले नहीं है। सबसे पहले ये कल एक न्यूज़ आई थी एनडीटीवी पे, जो कि एक ऑफिशियल है। ये न्यूज़ एग्जैक्टली इस बेसिस पे है कि जो संयम भारद्वाज जी जो हैं हमारे एग्जाम काउंसलर सीबीएसई के, उन्होंने ये बताया कि जो डेट शीट चल रही है ना आजकल सोशल मीडिया पे, वो फेक डेट शीट है। तो जब तक सीबीएसई के ऑफिशियल पोर्टल पे कोई अपडेट ना आ जाए तो किसी भी तरह की डेट शीट को ट्रस्ट मत करो। पहली चीज, यहां पर इन्होंने डायरेक्टली बहुत ही अच्छे से और क्लियर वर्ड्स में बोला है कि जो हमारा एग्जाम होगा, यानी जो Board Exam होगा वो 15 फरवरी से स्टार्ट होगा। फिफ्टींथ ऑफ फरवरी से class 12th और 10th के Board Exam स्टार्ट होंगे। लेकिन स्टिल सब लोग कह रहे हैं एग्जाम डिले होगा, मैं भी कह रहा हूं एग्जाम डिले होगा, बट किस बेसिस पे डिले होगा तो सबसे पहले ये चीज समझ लेते हैं कि किस बेसिस पे एग्जाम के डिले होने की बात हम यहां पर समझ रहे हैं। तो सबसे पहले यहां पर इस चीज को ध्यान से समझो बच्चों कि तुम्हारा जो एग्जाम है वो ऑलरेडी सीबीएसई ने बोला है कि जो तुम्हारा एग्जाम है वो 15 जनवरी से होगा, 15 फरवरी से सॉरी, एंड तुम्हारे जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो 1 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो 15 फरवरी से तुम्हारा एग्जाम स्टार्ट होने वाला है ना, ये माइनर सब्जेक्ट्स का होगा। यस, ये है जो एग्जाम है वो माइनर सब्जेक्ट्स के हैं। अब माइनर सब्जेक्ट्स कौन से होते हैं, ऑलरेडी मैं तुम लोगों को बता चुका हूं कि कौन-कौन से माइनर सब्जेक्ट हैं, जैसे कंप्यूटर है, ठीक है, और किसी का म्यूजिक है, ठीक है, आर्ट्स है, ठीक है, इस तरह के जो सब्जेक्ट्स हैं ये माइनर सब्जेक्ट्स में होते हैं। इनके एग्जाम एग्जैक्टली 15 फरवरी से स्टार्ट होंगे। बट हमें तो पता है बच्चों कि class 10th and 12th वाले बच्चों के जो मेजर सब्जेक्ट्स होते हैं वो 5 टू 6 मेजर सब्जेक्ट्स हैं। उसमें भी 5 मेजर सब्जेक्ट्स होता है और एक हमारा ऑप्शनल होता है, ये तो सबको पता है। नाउ ये जो 5 मेजर सब्जेक्ट्स हैं इनका एग्जाम हमारा तो मार्च से ही स्टार्ट हो रहा है। यस, और ये मार्च के स्टार्ट होगा मार्च के फर्स्ट वीक से सेकेंड वीक के बीच में। अब इस बेसिस पर अगर हम बात करें तो क्या हमारे एग्जाम में डिले नहीं है? सोच समझ के बताना कि जहां पर अभी तक पूरी तरह से हवा चल रही है कि 15 फरवरी 15 फरवरी 15 फरवरी से एग्जाम है, वहीं आज मैं तुम लोगों के सामने बिल्कुल क्लियर करके बता दिया कि तुम्हारा जो मेन सब्जेक्ट का एग्जाम होगा, यानी जो मैक्सिमम 5 सब्जेक्ट के बच्चे एग्जाम देते हैं, वो मेन सब्जेक्ट हमारे फर्स्ट या सेकेंड वीक ऑफ मार्च से स्टार्ट होंगे। तो कहीं ना कहीं एग्जाम में तो Postpone होगा, इस तरह से ना सही, डायरेक्टली ना सही, लॉजिकली देखो तो हमारा एग्जाम 15 फरवरी से स्टार्ट नहीं है। हाँ, लेकिन जिन बच्चों के ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, माइनर सब्जेक्ट्स हैं, वो 15 फरवरी से उनके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। अच्छा, दूसरी चीज कि क्या ये जो एक नंबर एक अलग एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है ऑप्शनल, ये ऐड होगा अगर हमारे किसी 5 मार्क्स में कम मार्क्स आ जाते हैं? ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है बच्चों के, बहुत ज़्यादा बच्चों ने इस चीज़ को डाउट्स पूछा है बच्चों। तो ये सिनेरियो है कि अगर तुम्हारे 6 सब्जेक्ट्स हैं तो 5 मेन सब्जेक्ट में से अगर तुम्हारे किसी सब्जेक्ट में मार्क्स कम हैं तो बेस्ट ऑफ 5 काउंट करते समय तुम एग्जैक्टली इसको ऐड कर सकते हो। बात समझ में आई? तो एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करो और प्रिपरेशन के लिए ऑलरेडी मैंने तुम लोगों को बता दिया है कि सैंपल पेपर स्टार्ट कर लो। एंड अगर तुम भी चाहते हो कि लाइव क्लासेस स्टार्ट की जाए तो मेक श्योर कमेंट करना। हमारा जो दूसरा चैनल है इनफैलिबल स्टडी, जिसमें मैं एग्जैक्टली तुम लोगों के लिए बेस्ट स्टडी टिप्स और मोटिवेशन लेके आता हूं, उस पर मैं डेफिनेटली लाइव क्लास स्टार्ट करूंगा। सो मेक श्योर कमेंट करके जरूर बताना। एंड दूसरी चीज़, अगर तुम चाहो तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो एंड यहाँ पर तुम मुझे डीएम भी कर सकते हो, that is S U R Y A zero three one five, that's my Instagram. Make sure मुझे फॉलो जरूर कर लेना, डीएम कर सकते हो कोई भी प्रॉब्लम हो। एंड सबसे पहले एंड सबसे ऑथेंटिक अपडेटेड न्यूज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। And study tips and motivation के लिए हमारा दूसरा चैनल सब्सक्राइब करना, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, that is Infallible Study. I am Surya Prakash right now signing off. मिलते हैं फिर नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Till then don't forget to like, share and subscribe. Good luck.